हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Bookchemistry classes में। फ्रेंड्स, आज हमारा A to Z organic series का लेक्चर नंबर टू है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे एल्कीन के बारे में। तो फ्रेंड्स, हमने लेक्चर वन में एल्कीन के बारे में देखा कि एल्कीन को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, कैसे उसका क्या क्या रिएक्शन होता है। हमने पहले ही बोल दिया कि ये जो सीरीज़ है ये सभी के लिए, जो भी एक्सपीरियंस एस्पिरेंट्स केमिस्ट्री पढ़ना चाहता है, केमिस्ट्री समझना चाहता है, basic से high level तक हम लोग इस लेक्चर को आगे प्रोसीड करेंगे। मतलब आप एनसीईआरटी से लेकर क्लेडेन, जूफेल, कैरोथर तक हम लोग इस सीरीज़ को ले जाने वाले हैं। तो प्लीज़ अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए, बिकॉज ये चैनल आप लोग को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है केमिस्ट्री फील्ड में। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे एल्कीन। तो नाउ सबसे पहले हम लोग प्रिपरेशन देखते हैं एल्कीन का, कि एल्कीन कैसे प्रिपेयर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है, पहला है कि फ्रॉम एल्काइन, पहला क्या है एल्काइन से बनाते हैं। सेकंड क्या हमारा from alkyl halide, alkyl halide से बनाते हैं। थर्ड हमारा है विसिनल डाई हैलाइड से बनाते हैं। फोर्थ हमारा है अल्कोहल से बनाते हैं, ठीक है। और ये हो गया अल्कोहल वाला, और ये हो गया, मतलब एल्कीन बनाने का तरीका हमने सीखा कि एल्काइन से बनाते हैं, एल्काइल हैलाइड से बनाते हैं, विसिनल डाई हैलाइड से बनाते हैं, अल्कोहल से बनाते हैं, ठीक है। तो ये सब तरीका हम लोग समझेंगे अभी। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले देखते हैं अल्काइन से बनाते हैं। एल्काइन से कैसे बनाते हैं। Alkynes on partial, alkynes on partial reduction with calculated amount of dihydrogen. Simple सी बात है, अल्काइल लेने का, उसमें हाइड्रोजन और in the presence of palladium carbon आप ऐड करते हो तो आपका एल्कीन बनता है, ठीक है, सिस एल्कीन बनता है। और डिपेंड करता है आपने यहाँ पे क्या लिया, पैलेडियम कार्बन लोगे तो आपका सिस एल्कीन बनेगा, और अगर आप सोडियम और इन लिक्विड अमोनिया लोगे तो आपका ट्रांस एल्कीन बनेगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आप लोग वही मैं बोलता हूँ कि जो आप high level में पढ़ते हो रिएजेंट्स ये सब ये सब चीज़ें, लेकिन वही हमारा बहुत हार्ड हो जाता है। लेकिन हम लोग जब अगर बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लें कि जब हमारा एल्कीन हाइड्रोजन के प्रेजेंस में पैलेडियम कार्बन लेंगे तो सिस एल्कीन बनेगा, और जब हमारा वही alkene hydrogen in presence of sodium और लिक्विड अमोनिया के प्रेजेंस में लेंगे तो ट्रांस एल्कीन बनेगा, ठीक है। इसको पढ़ लेते हैं statement, alkyne on partial reduction with calculated amount of dihydrogen in the presence of palladized charcoal partially deactivated with poisonous like sulfur compounds और क्यूनोलिन गिव्स एल्कीन, ठीक है। वही बोल रहा है कि अगर हम लोग पॉइजनस वाला जैसे यहाँ पे लाइक सल्फर कंपाउंड क्यूनोलिन ये सब ऐड करेंगे तो हमारा एल्कीन तक कन्वर्ट कर देगा, इसलिए हम लोग पॉइजन डालते हैं कि एल्कीन तक ही रुक जाए, ठीक है, उसका reduction. Partially deactivated, partially deactivated palladized charcoal is known as Lindlar's catalyst, इसी को बोलते हैं, ये पीडीसी को क्या बोलते हैं, लिंडलार्स कैटलिस्ट, ठीक है। Alkenes thus obtained are having cis geometry, cis geometry हमने देखा। Over alkyne on reduction with sodium, क्या बोला यहाँ पे, sodium in liquid ammonia, sodium in liquid ammonia करोगे आपको क्या मिलेगा, ट्रांस एल्कीन बोलेगा, ठीक है। इसी को बर्च रिडक्शन भी बोलते हैं, आप लोग को पता होना चाहिए। ये आपका इथाइन हो गया, इथाइन वही पैलेडियम कार्बन वाला तो इथीन बनेगा, ठीक है। यहाँ पे तो सिस ट्रांस का कुछ मतलब ही नहीं है।
सिस आपको पता है कैसे बनता है? सिस में तो आपका सेम ग्रुप, मतलब सेम ग्रुप, देखो हाइड्रोजन हाइड्रोजन सेम ग्रुप होंगे तो उसको सिस बोलेंगे। अगर सेम ग्रुप आपका ट्रांस में होगा 180 डिग्री पर तो उसको ट्रांस बोलेंगे। देखो हाइड्रोजन है यहाँ पे 180 डिग्री पे, ठीक है। नाउ प्रोपाइन से, प्रोपाइन में वही हाइड्रोजन पैलेडियम कार्बन देखा तो हमारा प्रोपीन बन गया, ठीक है। नाउ हम लोग देखेंगे अब अल्काइल हैलाइड से कैसे बनता है। Alkyl halide on heating with, यहाँ पे सिंपल सा अल्काइल हैलाइड है, ये मेरा एक्स है मतलब ये एक्स मतलब क्लोरीन ब्रोमीन कोई सा भी होता है अल्काइल हैलाइड, ठीक है। उसको अल्कोहलिक केओएच में डालेंगे तो हमारा क्या बनेगा, एल्कीन बनेगा। अब यहाँ पे देखते हैं alkyl halide on heating with alcoholic, ध्यान से रखना, अल्कोहलिक पोटास, अल्कोहलिक पोटास को क्या बोलते हैं, potassium hydroxide dissolve in alcohol. अगर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड मतलब पोटेशियम मतलब क्या, के, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड मतलब ओ एच, के ओ एच अगर डिसॉल्व करते हो अल्कोहल को तो उसको बोलते हैं अल्कोहलिक पोटास, ठीक है, से इथेनॉल, ठीक है। एलिमिनेट क्या करेगा वो अल्कोहलिक पोटास, एलिमिनेट करेगा one molecule of halogen and to form halogen acid, remove करेगा one molecule of halogen acid to form alkene, ठीक है। This reaction is known as dehydrohalogenation. Dehydro मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन और हैलोजन का रिमूव होगा, इस हैलोजन का रिमूवल होगा, इसलिए बोलते हैं dehydrohalogenation, that is removal of halogen acid, ठीक है। This is example of beta elimination reaction. Beta elimination क्यों बोलते हैं? देखो ये जो कार्बन जो हैलोजन में जुड़ा है, उस जिस कार्बन से जुड़ा है उसको बोलते हैं अल्फा कार्बन, मतलब जो भी फंक्शनल रूप से कार्बन जुड़ा है उसको अल्फा कार्बन बोलते हैं, उसके बाजू वाले को बोलते हैं बीटा कार्बन, ठीक है। अगर बीटा कार्बन है तो बीटा कार्बन जो भी हाइड्रोजन उसको क्या बोलेंगे, बीटा हाइड्रोजन बोलेंगे, ठीक है। यही बोल रहा है this is an example of beta elimination reaction. क्यों? क्योंकि आपका एक तो हैलोजन जा रहा है, एक बीटा हैलोजन जा रहा है, बीटा हाइड्रोजन जा रहा है, बीटा हाइड्रोजन, ठीक है। तो वहीं पे इन दोनों का रिमूवल है, इसलिए इसको बोलते हैं beta elimination reaction, since hydrogen atom is eliminated from the beta carbon, ठीक है। ये हो गया। Next carbon atom next to the carbon to which halogen is attached, ये हो गया, ठीक है। नाउ ये हमने रिएक्शन देखा कि जो आपका अल्कोहलिक केओएच डालोगे, ठीक है, अल्कोहलिक केओएच डाल के हीट करोगे तो आपका क्या होगा, एलिमिनेशन रिएक्शन होगा। एलिमिनेशन मतलब आपका जो हैलोजन निकलेगा और बीटा वाले कार्बन का हाइड्रोजन निकलेगा, तो आपका एल्कीन बनेगा, ठीक है। Now nature of halogen atom and the alkyl group determine rate of the reaction. Nature of halogen atom and the alkyl group determine the rate of the reaction. It is observed that for for halogens the rate is, iodine का सबसे ज़्यादा होता है, फिर मतलब आयोडीन का सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप होता है तो आयोडीन का सबसे ज़्यादा होगा, उसके उसके कम ब्रोमीन का, उससे कम क्लोरीन का होगा, ठीक है। While for alkyl group it is, alkyl group होगा तो टर्सरी का सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर सेकेंडरी का, फिर प्राइमरी का, इस तरह से हमारा रिएक्शन चलता है। नाउ हम थर्ड देखते हैं अभी विसिनल डाइहेलाइड से कैसे बनाते हैं, ठीक है। अभी हम रिवाइज करेंगे क्या क्या हमने पढ़ा है। फ्रॉम विसिनल डाइहेलाइड, विसिनल मतलब dihalides in which two halogen atoms, two halogen atoms are attached to the two adjacent carbon. मतलब एडजेसेंट मतलब एक कार्बन यहाँ पे, एक कार्बन यहाँ पे, तो इसको बोलेंगे एडजेसेंट कार्बन, ठीक है। वही बोला dihalides in which two halogen atoms are attached to two adjacent carbon atom are known as vicinal dihalide. मतलब आपको विसिनल का अगर मतलब नहीं पता है तो आज आपको पता चल गया कि विसिनल क्या होता है, दो एडजेसेंट कार्बन एटम पे जो हैलोजन होते हैं, यहाँ पे भी हैलोजन, यहाँ पे हैलोजन, तो इसको बोलेंगे विसिनल डाईहेलाइड, ठीक है। नाउ विसिनल डाईहेलाइड में क्या होता है, vicinal dihalides on treatment, on treatment with.
कौन सा metal, zinc metal, lose a molecule of Z N X two, उससे क्या होगा, जेड एन एक्स टू, ये जो जिंक अगर डालेंगे तो ये एक्स टू मॉलिक्यूल निकल जाएगा, तो फॉर्म क्या करेगा, Z N X two form कर लेगा, ठीक है। और हमारा क्या यहाँ पे फॉर्म कर लेगा, एल्कीन फॉर्म कर लेगा। Metal loses a molecule of Z N X two to form an alkene, this reaction is known as dehalogenation. वहाँ पे पहला वाला क्या था, डी हाइड्रोहेलोजिनेशन, इसमें क्या है सिर्फ हेलोजन नहीं निकल रहा, इसलिए बोलते हैं डी हेलोजिनेशन। सिंपल सा है, आपने ये लिया C H two B R और C H two B R लिया, ठीक है, मतलब C H two B R आपने लिया, यहाँ पे दो ऐसे किया है, C H two C H two, यहाँ पे बी आर, यहाँ पे बी आर, ठीक है, यहाँ पे बी आर, यहाँ पे बी आर, यहाँ पे जिंक मेटल लाया तो Z N B R two निकल जाएगा आपका, और जो बनेगा एल्कीन बनेगा, ठीक है। नाउ ऐसे आपने यहाँ पे भी लिया कि यहाँ पे एक बी आर यहाँ पे है और एक बी आर यहाँ पे, ये दोनों बी आर निकल जाएगा आपका, यहाँ पे एल्कीन बन जाएगा, ठीक है, और Z N B R two निकल जाएगा। हमने देखा यहाँ पे विसिनल डाइहैलाइड से कैसे बनाते हैं एल्कीन को। अब फोर्थ है हमारा from alcohols by acidic hydrogenation, मतलब फ्रॉम अल्कोहल, अल्कोहल से और एसिडिक डिहाइड्रेशन कैसे करें। You have read during nomenclature of different homologous series, ठीक है, in unit 12 that alcohols are the hydroxy derivative of alkanes. Simple सा है आपका सी एच फोर है, ठीक है, सी एच फोर अगर आपको करना है अल्कोहल बनाना तो C H three O H होता है, तो वही बोल रहा है alcohols are the hydroxy, O H group आपका आ गया, hydroxy derivative of the alkanes, ठीक है। They are represented by R O H, मतलब यहाँ पे आर ओ एच से डिनोट करते हैं इसको, ठीक है। वेयर आर इज सी एन, मतलब एल्केन का होता है C N H two N plus one, यहाँ पे क्या होगा प्लस वन रहेगा, ठीक है। Alcohols on heating with concentrated sulphuric acid form alkene. जब आप अल्कोहल को concentrated H two S O four के प्रेजेंस में हीट करते हो, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, अल्कोहल आपका ये है आर ओ एच, सपोज ये पूरा मॉलिक्यूल आपका ये हो गया आर हो गया, ये आपका आर ओ एच, ठीक है। जब आप उसको concentrated H two S O four के साथ ट्रीट करते हो, ठीक है, रिएक्ट करते हो, तो alcohols on heating with concentrated sulphuric acid forms alkene. क्या फॉर्म करता है, एल्कीन फॉर्म करता है with the elimination of one water molecule. और एलिमिनेट क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट करेगा, ठीक है। Since a water molecule is eliminated from the alcohol molecule in the presence of an acid, this reaction is known as acidic dehydration of alcohols. एक एक रिएक्शन बहुत ध्यान से समझना, बस आप रिवाइज करते रहना आपको क्या क्या मैं रिवाइज कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको बहुत ही high level में ये सब काम देने वाला है, और आप अगर जेई और NEET के बच्चे हो तो आपको तो अभी काम देगा एग्जाम में। This reaction is also the example of beta elimination reaction. This reaction is known as beta elimination reaction since OH group of OH group takes out one hydrogen atom from the beta carbon. देखो ये आपका जो फंक्शनल ग्रुप है OH है, उस कार्बन को बोलते हैं अल्फा कार्बन, ठीक है, जिस कार्बन से जुड़ा OH, उसके बाजू वाले को बीटा। अब क्या करेगा ये, क्या करेगा, एक OH तो यहाँ से लेगा, एक हाइड्रोजन एक बीटा वाले कार्बन से लेगा, ठीक है, बीटा वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकालेगा, उसको बोलते हैं बीटा हाइड्रोजन, यहाँ पे लिखा है ना बीटा कार्बन एटम से निकालता है, ठीक है। नाउ यहाँ पे concentrated H two S O four, देखो Concentrated H two S O four एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह से जाना जाता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या करें, एच टू निकल के आपका एल्कीन फॉर्म कर देगा। नाउ ये तो हो गया हमारा प्रिपरेशन। प्रिपरेशन हम लोग फिर से रिवाइज कर लेते हैं एक बार कैसे कैसे होता है। पहले अल्काइन से करते हैं। अल्काइन में क्या होगा, एक पैलेड अगर हाइड्रोजन डाल के पैलेडियम कार्बन डालेंगे कैटलिस्ट में तो हमारा सिस एल्कीन बनेगा। अगर सोडियम और लिक्विड अमोनिया प्रेजेंस में करेंगे तो हमारा ट्रांस एल्कीन बनेगा। ये हो गया। अल्काइल हैलाइड में क्या होता है, अल्काइल हैलाइड में सिंपल सा अल्कोहलिक केओएच डालेंगे तो हमारा बीटा एलिमिनेशन होगा, एच एक्स निकल जाएगा, ठीक है। विसिनल डाइहलाइड में हम लोग जिंक मेटल यूज करते हैं, Z N B R two बनता, जेड एन एक्स टू बनता है, ठीक है। एक्स टू में कुछ भी हो सकता है, हेलोजन में क्लोरीन ब्रोमीन कुछ भी, और हमारा एल्कीन फॉर्म करता है विसिनल डाइहलाइड से। और लास्ट है फ्रॉम अल्कोहल्स। अल्कोहल कैसे होता है कि भाई हमारा concentrate H two S O four एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, मतलब वाटर निकलता है तो वहाँ पे ओ एस तो निकल ही जाएगा और बीटा जो हाइड्रोजन जो दूसरा निकलेगा वो बीटा वाले कार्बन से निकलेगा। तो इस तरह से हमारा एल्कीन फॉर्म हो जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे केमिकल रिएक्शन या केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज क्या कहता है, alkenes are the rich source of loosely held pi electrons. Alkenes तो आपको पता है, एल्कीन यहाँ देखो, एल्कीन ये सब तो है डबल बॉन्ड, रिच सोर्स है, ज़्यादा रिच सोर्स है पाई इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। ड्यू टू विच, और लूजली हेल्ड होता है, लूजली इलेक्ट्रॉन मतलब पाई इलेक्ट्रॉन तुरंत निकल जाता है, ठीक है। Due to which they show addition reaction in which the electrophiles add on the carbon carbon double bond to form the addition product. और इसीलिए कार जो एल्कीन होता है वो एडिशन प्रोडक्ट फॉर्म करता है, ठीक है। The, some reagents also add by free radical mechanism. These are, uh, these there are cases when under special condition alkenes also undergo free radical substitution reaction, ठीक है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे हमारा alkenes जो होता है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन भी दिखाता है। Oxidation and ozonolysis reaction are also quite prominent in alkene. Oxidation भी होता है, ओजोनोलिसिस भी होता है। और brief description of different reaction of alkene is given below, ठीक है। जैसे कि पहला हमारा एडिशन ऑफ डाईहाइड्रोजन। अगर हम एडिशन करना चाहते हैं एल्कीन पे क्या होगा, एडिशन डाईहाइड्रोजन क्या होगा, alkenes add up one molecule of dihydrogen gas, dihydrogen मतलब एच टू गैस, ठीक है, dihydrogen gas in the presence of finely divided nickel palladium platinum to form alkane. Simple सा एल्केन है हमारे पास, उसमें हमने हाइड्रोजन गैस डाल दिया in presence of palladium platinum carbon, निक पैलेडियम प्लेटिनम और निकल के प्रेजेंस में कोई सा भी ले लो एक मेटल्स, तो आपका क्या बन जाएगा यहाँ पे एल्केन बन जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ जाएगा, पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। वही बोल रहा है एडिशन ऑफ डाई हाइड्रोजन। ऐसे ही सेम है addition of halogen. Addition of halogens में क्या है, halogens like bromine और chlorine add up to alkene to form vicinal dihalide, ठीक है। विसिनल आपको पता है कि एडजेसेंट कार्बन एटम, मतलब विसिनल आपको अभी मैंने समझा कि कार्बन कार्बन ऐसे हैं, दो एडजेसेंट कार्बन है, उस पर जो हैलोजन होता है उसको बोलते हैं विसिनल डाइहलाइड, ठीक है। However iodine does not show addition reaction. Iodine जो आपका है very important, iodine does not show addition reaction under normal condition. Normal condition में आपका आयोडीन एडिशन रिएक्शन नहीं दिखाता, ठीक है, उसको हाई टेम्परेचर ये सब चाहिए। The reddish orange colour of bromine, bromine का कैसा कलर होता है, रेडिश ऑरेंज कलर, ठीक है। और bromine solution in carbon tetrachloride is discharge when bromine adds up to the unsaturated site.
This reaction is used as a test for unsaturation. अगर आपका ब्रोमीन का कलर चेंज होता है, ब्रोमीन वाटर का कलर चेंज होता है, ये आपको पूछा जाता है। अगर आप लेबोरेटरी में काम करते हो, मतलब लैब में आप प्रैक्टिकल करते हो, आपको पता है कि unsaturation test bromine water test दिखाता है, ठीक है। अगर आपका ब्रोमीन वाटर, ब्रोमीन अपने कंपाउंड है, ठीक है, उसमें आपने ब्रोमीन वाटर ऐड किया, तो अगर उसका कलर चेंज होता है तो आपने, आप समझ जाओ कि हाँ हमारा जो कंपाउंड है वो अनसैचुरेटेड है। अनसैचुरेटेड मतलब या तो उसके पास डबल बॉन्ड है या तो उसके पास ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक है। ये आपका टेस्ट होता है अनसैचुरेशन का। Addition of halogens to alkene is an example of electrophilic addition reaction. क्या बोला है, एडिशन ऑफ हैलोजन्स कहाँ पे, एल्कीन में। जब आप हैलोजन को ऐड करते हो, मतलब आपको एल्कीन में हैलोजन ऐड करो तो क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब आप बोलोगे इलेक्ट्रोफिलिक क्यों बोला गया, देखो क्या होता है, एल्कीन है, ठीक है, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ ये एल्कीन वाला एग्जांपल। जब आप ब्रोमीन ऐड करते हो तो यहाँ एक, एक बी आर प्लस होगा, एक बी आर माइनस होगा, ठीक है, ऐसा होगा। तो आपका जो ऐड होता है वो बी आर प्लस होता है, और आपको पता है जो चीज़ ऐड होता है वहीं यहाँ पे इसको नाम लिखा जाता है। अगर इलेक्ट्रोफाइल ऐड हो रहा है, मतलब ये प्लस वाला ऐड हो रहा है, तो इसको बोलेंगे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अगर यहाँ पे माइनस वाला ऐड होता है तो उसको बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो इस, इसमें हमारा क्या होता है, बी आर प्लस ऐड होता है, ठीक है, फिर बाद में हमारा बी आर होता है। चलो इसीलिए बोलते हैं electrophilic addition reaction involving cyclic halonium ion formation which you will study in higher classes. मतलब ये इनका ये कहने का मतलब जो आपका ब्रोमीन होता है direct B R plus B R में, ये आपका बी आर एक साइक्लोप्रोपेन ऐसा टाइप का ऐड होता है, ठीक है। सिंपल सा एक साइ-, तीन मेंबर का रिंग बनाता है, उसके बाद हम लोग करते हैं। लेकिन ये आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे, आपको पता है जो नेट गेट की तैयारी कर रहे हैं और IITJAM को, उनको पता है कैसे ये रिएक्शन होता है, ठीक है। नाउ और यहाँ पे सिंपल सा अगर आप अभी तो अभी फिलहाल के लिए आपको ये जानना है कि बी आर वाला ऐड हो गया, एक बी आर यहाँ पे, एक बी आर यहाँ पे, ठीक है, वन टू डाइब्रोमोमेथेन। ऐसे आपका यहाँ पे प्रोपीन है, प्रोपीन में C L two C L two लगा, आपका यहाँ पे सी, आ, थ्री मेंबर का रिंग बनता है, सी एल प्लस एक ब्रेक होगा आपका, दूसरा सी एल आएगा या अटैक करेगा, अटैक करके आपको ये सी एल यहाँ पे बनेगा, तो वन टू डाइक्लोरोप्रोपेन बन गया, ठीक है। नाउ थर्ड रिएक्शन है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स। अपने हाइड्रोजन हैलाइड मतलब हाइड्रोजन हैलाइड मतलब एच एक्स, अपने ऐड करना है हाइड्रोजन हैलाइड्स को, ठीक है। Hydrogen halides H C L, H B R, H I add up to the alkene to form alkyl halide. Alkene में अगर एच एक्स ऐड करते हो तो क्या बनता है, alkyl halide. The order of reactivity of the hydrogen halides is H I का सबसे ज्यादा होता है, फिर एच बी आर का होता है, फिर एच सी एल का होता है। Like addition of halogens to alkenes, addition of hydrogen halide is also an example of electrophilic addition reaction. Simple सा वहां पे जैसे बोला इलेक्ट्रोफाइल ऐड होगा तो उसको बोलते हैं electrophilic addition reaction. Let us illustrate this by taking addition of H B R to symmetrical and unsymmetrical alkene. ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला है, addition reaction of H B R to symmetrical alkene. Symmetrical alkene मतलब क्या, अगर मेरा जो एल्कीन है दोनों सिमेट्रिकल है, सेम है, ठीक है, यहाँ पे सी एच टू है, यहाँ पे सी एच टू है, ठीक है, तो उसको बोलेंगे सिमेट्रिकल। अनसिमेट्रिकल बोले तो ये यहाँ पे कुछ और एच के जहाँ कुछ आ जाता, मतलब सपोज आ जाता कि यहाँ पे, आ, कुछ आर ग्रुप लग जाता है, आर मतलब क्लोरीन, ब्रोमीन, कुछ भी हो सकता था, ठीक है, तो उसको बोलेंगे अनसिमेट्रिकल। बट यहाँ फिलहाल हमारे यहाँ पे क्या सिमेट्रिकल एल्कीन है, सिमेट्रिकल एल्कीन में हमने H B R H X add किया तो क्या होगा, सिंपल सा एक जहाँ H C S three H, एक जहाँ एच जुड़ जाएगा, एक जहाँ बी आर जुड़ जाएगा, तो ये तो हमारा काम सिंपल है। यहाँ पे भी ऐसे ये भी देखो सिमेट्रिकल है, इधर जितना है वही इतना भी है, तो इधर भी सिमेट्रिकल एच बी आर, एक जहाँ एच जोड़ दो, एक जहाँ मतलब एक, एक बॉन्ड ब्रेक करके एक जहाँ एच जोड़ दो, एक जहाँ बी आर जोड़ दो, बात एक ही है। अगर आप बोलते हो कि मैं इधर बी आर जोड़ना चाहता हूँ, इधर एच जोड़ना चाहता हूँ, तो भी ठीक है, क्योंकि हमारा सिमेट्रिकल है। बट पंगा यहाँ पे होता है, फंसता यहाँ पे कि जब हमारा अनसिमेट्रिकल एल्कीन हो, वहाँ पे बहुत लफड़ा होता है कि कैसे करते हैं। तो उसके लिए मार्कोनिक साहब ने एक रूल बताया था, ठीक है, addition reaction of H B R to unsymmetrical alkenes Markovnikov rule. Markovnikov rule क्या हुआ था, however will H B R add to propane the two possible product one and two, ठीक है। जैसे हमारा ये एल्कीन है, ठीक है, हमने एच बी आर ऐड किया, अब ये एच बी आर में एक एक जहाँ बी आर यहाँ ऐड हो रहा है तो कुछ और प्रोडक्ट आ रहा है, एक जहाँ बी आर ऐड हो रहा है इस साइड यहाँ पे अटैक हो रहा है तो आपका ये प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। तो मतलब फर्स्ट दो प्रोडक्ट बन रहे हैं हमारा। अब हम बोलेंगे कौन सा हमारा मेजर प्रोडक्ट है, तो मार्कोनिक और Russian chemist made a generalization in 1869, 1869 में उन्होंने एक रूल दिया था, after studying such reaction in detail this generalization leads to Markovnikov to frame a rule called Markovnikov rule, ठीक है। The rule state that negative part of the atom adding molecules get attached to that carbon atom which possesses lesser number of hydrogen atoms, ठीक है। वही बोल रहा है कि नेगेटिव पार्ट आपका जैसे H प्लस है और बी आर माइनस है, बी आर माइनस कहाँ पे ऐड होगा, जहाँ पे लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन होगा, ठीक है, उसका ये कहने का रूल था। Thus according to this rule product 1 that is 2 bromopropane is expected. In actual practice this is the principal product of the reaction. This generalization of Markovnikov rule can be better understood in terms of mechanism of the reaction. अब अगर आपको ये रूल नहीं पता है तो आपको अगर जीओसी पता है तो आप जीओसी से इसको सॉल्व कर सकते हो। एक काम करो, ये ब्रेक करो एक बॉन्ड को, ठीक है, एक जहाँ एक बार यहाँ प्लस लगाओ, एक बार यहाँ प्लस लगाओ, तो आपको पता चलेगा कि जो आपका ये कार्बन, ये सेकेंडरी कार्बन है, दो कार्बन जुड़ा है। आपको ये पता है कार्बोकैटायन का स्टेबिलिटी क्या होता है, 3 degree is greater than 2 degree is greater than 1, मतलब सबसे ज़्यादा स्टेबल 3 डिग्री होता है, फिर 2 डिग्री, फिर 1 डिग्री। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे 2 डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है, यहाँ पे 1 डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है। मेजर प्रोडक्ट की बात करो, अब यहाँ पे प्लस आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे आप ब्रेक करोगे एच प्लस बनेगा, बी आर माइनस बनेगा, सिंपल सा इलेक्ट्रोनेगेटिव बी आर का ज़्यादा तो माइनस बनेगा ये, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस है तो माइनस यहाँ पे अटैक करेगा, तो माइनस यहाँ पे अटैक किया, बी आर ऐड किया, तो यहाँ पे आपका बी आर ऐड होगा। तो जहाँ अब अगर यहाँ बी आर आपका ऐड होता तो आपका ये मेजर प्रोडक्ट है बाई जीओसी, ठीक है। वही मार्कोनिक बोलता है कि आपका निगेटिव पार्ट वहां जाएगा जहाँ पे लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन, तो सेम अगर आपको जीओसी का कॉन्सेप्ट पता है तो भी आप आंसर कर सकते हो, नहीं तो आप मार्कोनिक ऑफ रूल से भी कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो आपका मेजर प्रोडक्ट कौन सा हुआ, ये वाला हुआ।
Two bromopropane. Now anti Markovnikov क्या होता है? एंटी मार्कोनिक जब आप परऑक्साइड के प्रेजेंस में होते हैं, मतलब पढ़ते हैं हम लोग एंटी मार्कोनिक एडिशन और परऑक्साइड, ये ध्यान से रखना, ये परऑक्साइड बहुत इंपॉर्टेंट है। जहां भी आपको परऑक्साइड दिखा, आपको थोड़ा सा भी आप बोल रहे हैं हाँ यार एंटी मार्कोनिक लगने वाला है, परऑक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं एंटी मार्कोनिक को, या खरास इफेक्ट बोलते हैं। बहुत लोगों को नहीं पता होता कि एंटी मार्कोनिक को खरास इफेक्ट बोलते हैं। कोई अगर आपसे पूछा एंटी मार्कोनिक तो आप तो नाम बता दोगे, बट आपको बोले खरास इफेक्ट बताओ, K H A R S H, Kharasch effect, तो आप नहीं बता पाओगे, ठीक है। In the presence of peroxide, peroxide बहुत इंपॉर्टेंट है। In the presence of peroxide addition of H B R to unsymmetrical alkene, क्या हो रहा है? एडिशन हो रहा है एच बी आर का अनसिमेट्रिकल एल्कीन, ये तो है like propene takes place contrary to the Markovnikov rule. मतलब वो क्या कर रहा है, जब हम लोग एच परऑक्साइड के प्रेजेंस में एच बी आर को एडिशन कर रहे हैं एल्कीन में, तो हमारा मार्कोनिक रूल को कंट्राडिक्ट कर रहा है। This happens only with H B R. ये किसके साथ होता है? सिर्फ एच बी आर के साथ, एच सी एल के साथ नहीं होता। सिर्फ आपको एच बी आर ध्यान रखना है और परऑक्साइड दिखना है, तो आपको एंटी मार्कोनिक का रूल लगाना है, ठीक है, but not with H C L. H C L आप डालोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मार्कोनी का रूल लगा के कर सकते हो, ठीक है। एंड एच आई, मतलब H C L H I में कोई दिक्कत, बट आपको एच बी आर में बहुत फोकस होना है, ठीक है। This addition reaction was observe by M S Kharasch. किसने ऑब्जर्व किया था इसको? एम एस खरास ने, ठीक है, एंड एफ आर मायो, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, इफेक्ट को खरास इफेक्ट बोलते हैं। In 1933 at the University of Chicago, ठीक है। This reaction is known as peroxide और Kharasch effect और addition reaction anti to Markovnikov, मतलब एंटी टू मार्कोनिक रूल को, ये मतलब मार्कोनिक रूल का एंटी है। कैसे? आपको एच बी आर दिखा, ठीक है, थोड़ा ऐसे हो जाओ, फिर आपको परऑक्साइड दिखा, परऑक्साइड मतलब C six H five C O, ये देखो परऑक्साइड का फॉर्मूला ये है, ठीक है। तो आपको जैसे ही ये दिखा तो आपको क्या करना है, एंटी मार्कोनिक लगाता है। अगर आप मार्कोनिक लगाते हो तो प्लस यहाँ पे लगाते हैं क्योंकि ये 2 डिग्री स्टेबल है, और यहाँ पे माइनस लगाते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे सिंपल सा निगेटिव पार्ट, अगर मार्कोनिक का रूल आपको पता है तो निगेटिव पार्ट कहाँ पे ऐड होगा, जहाँ पे लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन होगा। तो आप बी आर यहाँ जोड़ के आते हो, बोलते हैं ये मेजर प्रोडक्ट है, ठीक है। आप करके तो आ जाते हैं, बट आपको एग्जाम में पूरा जीरो अंडा मिलता है, मतलब मार्क्स ही नहीं मिलता, ठीक है, उल्टा निगेटिव मार्क्स आपको गिफ्ट दिया जाता है। तो इसका यही रीजन था, आपको ये पता होगा कि एच बी आर और परऑक्साइड के प्रेजेंस में एंटी मार्कोनिक लगता है, जस्ट अपोजिट, मतलब आपका जो बी आर होगा ये यहाँ पे ऐड होगा, यहाँ पे ऐड होगा तो आपका मेजर प्रोडक्ट यहाँ पे फॉर्म करेगा C H two B R, तो आपका ये मेजर प्रोडक्ट फॉर्म कर रहा है, ठीक है, वन ब्रोमो प्रोपेन। नाउ हम लोग मैकेनिज्म देखते हैं परऑक्साइड इफेक्ट का। परऑक्साइड इफेक्ट मतलब परऑक्साइड इफेक्ट बोलो या एंटी मार्कोनिक इफेक्ट बोलो या खरास इफेक्ट बोलो, बात एक ही है। Peroxide effect proceed via free radical chain mechanism as given below, ठीक है। कैसे? देखो बेंजोइल परऑक्साइड है आपका, परऑक्साइड मतलब ओ ओ का ये इसी बोलते हैं परऑक्साइड, ठीक है। तो बेंजोइल है आपका, बेंजोइल परऑक्साइड, ठीक है। होमोलिसिस, चल देखो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है इन दोनों का, ऑक्सीजन इधर भी ऑक्सीजन इधर भी, सी डबल बॉन्ड, मतलब सिमेट्रिकल टोटल। तो क्या होगा, शेयरिंग नहीं, होमो एक होता है होमोलिटिक, होता है हेट्रोलिटिक। हेट्रोलिटिक मतलब पूरा इलेक्ट्रॉन एक एटम ले लेगा, ठीक है, और दूसरे को प्लस कर देगा, मतलब प्लस माइनस आता है। बट होमोलिटिक में शेयरिंग होता है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन ये रख लेगा अपने पास, और ये इलेक्ट्रॉन ये बॉन्ड ब्रेक होके ये रख लेगा, तो इसको बोलते हैं होमोलिटिक, एक एक इलेक्ट्रॉन का ही हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे फ्री रेडिकल बनता है आपका, ये बना। इसके बाद ये ब्रेक होके आपका यहाँ पे क्या होगा, फ्री रेडिकल बनेगा, टू सिक्स टू मोल है, दो मोल है यहाँ पे, two six six H five free radical आपका बनेगा, प्लस आपका क्या लिबरेट होगा, सी ओ टू लिबरेट होगा। क्यों सी ओ टू यहाँ पे लिबरेट होगा, क्योंकि सी ओ टू एक गैस है जो कि बहुत ही अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, ठीक है। नाउ जो आपका फ्री रेडिकल बना है, जो आपका फ्री रेडिकल बना वो क्या करेगा आप देखना। फ्री रेडिकल में आपने क्या लिया था, यहाँ पे एच बी आर भी लिया था, जब आप रिएक्शन कर रहे थे तो आपने एच बी आर लिया था, ठीक है। वो एच बी आर से होमोलिसिस होगा, होमोलिसिस होगा तो आपका क्या होगा, एक बार एच रेडिकल यहाँ पे बनेगा और बी आर रेडिकल यहाँ पे बनेगा, ठीक है। तो आपका बी आर रेड जो आपका एच है सी सिक्स एच फाइव, वो हाइड्रोजन लेके आपका सी सिक्स एच सिक्स बन जाएगा, बेंजीन बन जाएगा, और यहाँ पे बी आर रेडिकल फॉर्म कर देगा। अब देखो हर जो हम लोग मार्कोनी करते थे वहाँ पे बी आर प्लस फॉर्म करता था या बी आर माइनस फॉर्म होता था, ठीक है, बी आर माइनस फॉर्म होता था। बट यहाँ पे देखो यहाँ पे फ्री रेडिकल बन रहा है, इसीलिए उसका जो मैकेनिज्म वो चेंज होता था, जो प्रोडक्ट होता चेंज होता था, ठीक है। Due to the formation of B R radical. B R radical में क्या होगा, अब आप बी आर रेडिकल ऐड करोगे, ठीक है, बी आर रेडिकल ऐड करोगे तो इसको ब्रेक, मतलब इसको अगर ब्रेक करते हो तो एक बार फ्री रेडिकल यहाँ पे आता है, एक बार फ्री रेडिकल यहाँ पे आता है। अब आपको पता है मोर स्टेबल कौन सा, सिंपल है, जैसे कार्बोकैटायन का स्टेबिलिटी है three degree, two degree, one degree, वैसे ही फ्री रेडिकल का भी यही सेम पैरामीटर है कि फ्री रेडिकल भी थ्री डिग्री ज़्यादा स्टेबल होता है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। अब यहाँ पे बताओ ये क्या है हमारा जो फ्री रेडिकल, ये वन डिग्री, वन डिग्री है, और ये क्या है, ये टू डिग्री। क्यों बोला, मतलब ये कार्बन दो कार्बन जोड़ा, एक इस कार्बन एक इस कार्बन से, इसको बोलता है टू डिग्री, ठीक है। तो ये मोस्ट स्टेबल है। अब मोस्ट स्टेबल तो बी आर कहाँ पे आके जुड़ेगा, यहीं पे आके जुड़ेगा ना, तो इसीलिए हमारा जो मोस्ट स्टेबल वाला है वो B R H B R डालेंगे तो हमारा जो बी आर होगा कहाँ जुड़ेगा, यहीं पर जुड़ेगा, ठीक है। एक मिनट, अच्छा यहाँ पे एच आ जाएगा, यहाँ पे एच आ जाएगा और बी आर आपका कहाँ जुड़ जाएगा, यहाँ पे आपका एच जुड़ जाएगा, ठीक है। जो मैं यहाँ पे बोल रहा था आपको, ये जो आपका ये कंपाउंड होगा, मतलब मोस्ट स्टेबल फ्री रेडिकल होगा आपका, तो बी आर ऐड हो चुका है, बी आर तो आपका हिसाब का आपका यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे आपने बी आर ऐड किया तो आपका बी आर तो ऐड हो चुका है, ठीक है। अब आपका जो हाइड्रोजन यहाँ से निकला हुआ है, एच रेडिकल जो निकला वो क्या करेगा, एच रेडिकल आपके यहाँ पे अगर मोर स्टेबल फ्री रेडिकल बनता है तो वहीं पे आके जुड़ेगा। तो यहाँ पे सी एच था पहले, अब यहाँ पे सी एच टू हो जाएगा, ठीक है। वही देखा यहाँ पे मेजर प्रोडक्ट बन गया। इस तरह से इसका मैकेनिज्म, ऐसे ही आप इसका करोगे, मतलब माइनर वाले का माइनर वाला करोगे तो आपका ये देखो माइनर प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। यहाँ पे एच जुड़ेगा तो यहाँ पे सी एच थ्री यहाँ पे बनेगा। अब नाउ अब हम लोग देखते हैं addition of sulphuric acid. Sulphuric acid का क्या होता है, एडिशन कैसे करेंगे, मतलब एल्कीन में सल्फ्यूरिक एसिड कैसे ऐड करेंगे, ठीक है। कोल्ड कॉन्सेंट्रेटेड मतलब ठंडा होना चाहिए, कॉन्सेंट्रेटेड होना चाहिए। Sulphuric acid adds to alkene in accordance with Markovnikov rule, मतलब आपको मार्कोनिकॉव रूल के हिसाब से ही उसको ऐड करना है, ठीक है। To form alkyl hydrogen sulphate, क्या होगा, क्या फॉर्म करेगा, alkyl hydrogen sulphate by the electrophilic addition reaction. Electrophilic बोला मतलब आपका इलेक्ट्रोफाइल ऐड होगा एल्कीन पे, ठीक है। आपका एल्कीन है, एल्कीन में आपने क्या किया, सल्फ्यूरिक एसिड डाल किया। सल्फ्यूरिक एसिड का स्ट्रक्चर ऐसे होता है, S double bond O double bond O H और ओ एच। अगर मैं आपसे बोलूँ कितने एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ पे, तो आप बोलोगे दो हाइड्रोजन, क्योंकि जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन है मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिव जोड़े उसी को बोलते हैं एसिडिक हाइड्रोजन, ठीक है। इधर दो एसिडिक हाइड्रोजन है।
यहाँ पे आप देखोगे कि जो सल्फ्यूरिक एसिड है वो हाइड्रोजन को, मतलब सल्फ एसिड क्या होता है, एसिड क्या उस, उसी को बोलते हैं जो एच प्लस लिबरेट करता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन यहाँ पे ब्रेक होगा तो आपका क्या बनेगा, सी, मतलब ये हाइड्रोजन निकल जाएगा तो यहाँ पे बनेगा C H three C H two, ठीक है, एल्किन पे, और आपका बन रहा है O S O two O H, ठीक है, R C two H five, इसको लिखोगे इस फॉर्म में लिखोगे तो C two H five H S O four, इसको बोलते हैं इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट। ऐसे आपका दूसरा एग्जाम्पल है कि ये वाला एग्जाम्पल है, ठीक है, आप इसका नाम बताना, इथेन मतलब प्रोपेन, मतलब प्रोपीन है, इसका प्रोपीन है, ठीक है। प्रोपीन में आपने सल्फ्यूरिक एसिड ऐड किया तो आपका क्या बनेगा, सी एच थ्री, यहाँ पे आपका ऐड होगा मार्कोनी का रूल, यहाँ पे देखो प्लस यहाँ पे ज़्यादा स्टेबल तो आपका इलेक्ट्रोफाइल यहीं पे ऐड, मतलब जो माइनस पार्ट है, अगर ये यहाँ पे हाइड्रोजन निकल जाएगा एच प्लस तो ये आपका माइनस पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो वही हो रहा है, C H three C H C H three, यहाँ पे क्या होगा O S O two O H, ठीक है, उसको बोलते हैं प्रोपाइल हाइड्रोजन सल्फेट। नाउ हम लोग लास्ट, मतलब लास्ट नहीं है, फिफ्थ है हमारा addition of water. Addition of water कैसे ऐड करेंगे, देखो ये फ्रेंड्स ये आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको रिएजेंट्स केमिस्ट्री में अगर सिखाया जाता है तो ये सब छोटी-छोटी चीज़ें बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। In the presence of few drops of concentrated sulphuric acid, concentrated sulphuric acid का बहुत ही छोटा ड्रॉप, मतलब कम उनके प्रेजेंस में, जब आप वाटर को in the presence of sulphuric acid, मतलब in the presence of a few drops of concentrated sulphuric acid, alkenes react with water. Water alkene direct water के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, बट अगर अपना, अपने हल्का सा भी sulphuric acid, concentrated sulphuric acid एक दो ड्रॉप डाल दिया तो वो रिएक्ट कर लेगा, ठीक है, वाटर के साथ। तो alkene react with water to form alcohol, उससे क्या फॉर्म करेगा, अल्कोहल। कैसे, और उसका रूल जो फॉलो करता है मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करता है, ठीक है। नाउ ये आपका एल्कीन है, एल्कीन में आपने water in the presence of acidic medium, acidic मतलब एच टू एस ओ फोर लिया, आपका सिंपल सा एच, देखो वाटर है तो क्या होगा, एच, एच टू ओ होता है, ठीक है, एच ओ एच, तो आपका एक यहाँ एच प्लस होगा, एक बार ओ एच माइनस होगा, तो ब्रेक कर दो आप, आपका क्या हो, कहाँ पे देखो ये प्लस है यहाँ पे, अगर ज़्यादा ब्रेक, बॉन्ड ब्रेक करोगे यहाँ पे प्लस बनेगा, तो निगेटिव पार्ट आपका कहाँ जुड़ेगा, यहाँ पे जुड़ेगा ना, तो इसलिए आपका ओ एच देखो यहाँ पे जुड़ गया, ठीक है, तो उसको बोलते हैं अल्कोहल बन गया, two methyl propane two ol. Now sixth हमारा oxidation, alkenes on reaction with cold dilute aqueous solution of potassium permanganate. आपको जब भी K M N O four dilute K M N O four दिखाना तो आपको ऑक्सीडाइ-, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसा ट्रीट होता है, ठीक है। तो ये बोला alkenes on reaction with cold dilute aqueous solution of potassium permanganate, उसको बोलते हैं पोटेशियम परमैंगनेट को बेयर्स रिएजेंट, ठीक है। प्रोड्यूस विसिनल ग्लाइकॉल्स, सिंपल से एल्कीन है, वाटर लिया आपने एक्वस फॉर्म में और उसको आपने डाइल्यूट के एम एन ओ फोर डाल दिया, उसको क्या बोलते हैं बेयर्स रिएजेंट, ठीक है। उससे क्या होगा, प्रोड्यूस करेगा vicinal glycols. Decolorization of KMnO4 solution is used as a test for unsaturation. यही हमारा टेस्ट बताता है, मतलब हम लोग अगर चेक करना है कि हमारा कंपाउंड अनसैचुरेट है कि अनसैचुरेट है तो हम लोग ये भी टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, के एम एन ओ फोर और बेयर्स रिएजेंट वाला ये भी हम लोग करते हैं। नाउ हमारा क्या बन गया, यहाँ पे एक बार यहाँ पे OH आ जाएगा, एक बार इस कार्बन पे, मतलब दोनों पे OH OH आ जाएगा, इसको बोलते हैं ग्लाइकॉल, ठीक है, इथेन वन टू ग्लाइकॉल। ऐसे हमारा ये कंपाउंड, ये है दूसरा एग्जांपल, एच टू ओ डाला, ऑक्सी, ऑक्सीडाइज किया, मतलब डाइल्यूट के एम एन ओ फोर के प्रेजेंस में, ठीक है।
तो हमारा क्या बनेगा, एक जगह यहाँ पे ओ एच आ जाएगा और यहाँ पे ओ एच आ जाएगा, तो ये हमारा ये कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा प्रोपेन वन टू डाइऑल, ठीक है। नाउ बी है acidic potassium permanganate, acidic, acidic potassium permanganate और acidic potassium dichromate oxidise alkene to ketone, उसको क्या करेगा, एल्कीन को कीटोन में कन्वर्ट होगा, ठीक है। एंड और acid depending upon the nature of the alkene and the experimental condition, ठीक है। आपका यहाँ पे टू मिथाइल प्रोपीन है, टू मिथाइल प्रोपीन है, आपने K M N O four acidic medium में डाला, K M N O four acidic medium में डाला, आपका क्या बनेगा, कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर डिपेंड करता है कैसा आपका कंडीशन, आपका K M N O four H plus, आपका देखो यहाँ पे एल्कीन आपका एसिडिक मतलब एसिड में कन्वर्ट कर दिया, मतलब ऑक्सीडाइज कर दिया, सिंपल से बात है कि वही डिपेंड करता है nature of the alkene, alkene का कैसा नेचर है, ठीक है, और एक्सपेरिमेंटल कंडीशन पे। तो K M N O four H plus कितना ज़्यादा पावरफुल आप समझ सकते हो कि एल्कीन को कीटोन में कन्वर्ट कर दिया और एल्कीन को एसिड में कन्वर्ट कर दे रहा है। नाउ सेवेंथ है हमारा ओजोनोलिसिस। ओजोनोलिसिस क्या है, ओजोनोलिसिस ऑफ alkenes इन्वॉल्व, मतलब ओजोनोलिसिस मतलब क्या, ओ थ्री मॉलिक्यूल ऐड होना, ठीक है, एल्कीन पे। तो ozonolysis of alkenes involve the addition of ozone molecule to alkene to form ozonide. क्या फॉर्म करेगा, ozonide, and then cleavage of the ozonide by zinc H two O to smaller molecule. ये भी आपको ओजोनोलिसिस रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आते ही आता है, ठीक है। तो कैसे करना है, एल्कीन को आपने पहले ओजोन से रिएक्ट करना है तो आपका क्या बनेगा, ओजोनाइट बनेगा। उस ओजोनाइट क्लीवेज को मतलब उस then cleavage of the ozonide कैसे ब्रेक होगा, Z N H two O से, ठीक है, to smaller molecule. This reaction is highly useful in detecting the position of the double bond in alkenes. ये क्या रिएक्शन किसके लिए यूजफुल होता है कि alkenes में कहाँ पे डबल बॉन्ड है ये डिटेक्ट करने के लिए ओजोनोलिसिस करते हैं, ठीक है। और अदर अनसैचुरेटेड कंपाउंड, जैसे कि आपका देखो ये कंपाउंड है, एल्कीन है, ठीक है, प्रोपीन है, ठीक है, आपने ओजोन डाल दिया ओ थ्री, तो ओ थ्री, ओ थ्री डालने पे क्या होगा, ओजोनाइट बनेगा। मतलब यहाँ पे ओ, जैसे यहाँ पे देखो यहाँ पे ऑक्सीजन और यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे ऑक्सीजन, मतलब एक ऐसा मुँह, यहाँ पे इसका मुँह, दो उसका ऐसा बन जाएगा, ठीक है, ओजोनाइट इसको बोलते हैं, प्रोपीन ओजोनाइट। आपने जब इसको क्लीवेज करना है तो आप क्या करोगे, Z N H two O add करोगे। Z N H two O add करने पे आपका ये क्या होगा, आपका यहाँ पे देखो इसको कैसे ब्रेक करते हैं, इसको ना ऐसे ब्रेक करो, ठीक है, इसको ऐसे और इसको ऐसे, तो यहाँ पे क्या होगा, C S three C H, यहाँ पे ओ एच आ जाए, आ जाएगा, डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा, और यहाँ पे C H two double bond O आ जाएगा, ठीक है। तो यही आपका यहाँ पे बना H C double bond O H, मतलब इसको लिखने का तरीका यहाँ पे ऐसा है, C H three C double bond, यहाँ पे C H C, C double bond O H, ठीक है। और इसको लिखोगे तो क्या लिखोगे, सी एच, मतलब लिखना है तो H C double bond H, ठीक है, यही हमारा H C H O methanol है, ठीक है। नाउ ऐसे इसका भी है, हमारा टू मिथाइल प्रोपीन है, ओजोलिसिस किया तो क्या बनेगा, पहले ओजोनाइड बना दो, ऐसे बना दो, ऐसे और ऐसे, ठीक है, ये आपको बॉन्ड करना है। फिर आपको ब्रेक करने का तरीका मैंने बताया, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ब्रेक करना है और इसको यहाँ से लेके यहाँ तक ब्रेक करना है, ठीक है। और जो यहाँ पे ओ रहा है इसको डबल बॉन्ड ओ के फॉर्म में लिख दो बाद में, ठीक है, डबल बॉन्ड ओ। ये देखो ये जो ऑक्सीजन कोई मतलब नहीं, यहाँ पे एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा। देखो आपका पहले ओजोनाइड बना, उसके बाद जेन, जिंक एच टू ओ डालोगे, zinc H, zinc plus H two O डालोगे, आपका ये बनेगा टू प्रोपेनोन बन जाएगा, ठीक है। नाउ एट्थ है हमारा पॉलीमराइजेशन। पॉलीमराइजेशन क्या है? You are familiar with the polythene bags. Polythene bags हम लोग यूज करते भी है एंड पॉलीथीन सीट, ठीक है, बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज करते हैं। Polythene is obtained by the combination of large number of ethene molecules. जो पॉलीथीन बनता है वो किससे बनता है? Large number of ethene molecule से बनता है at higher temperature, high pressure and in the presence of catalyst. मतलब हाई टेम्परेचर लगता है, हाई प्रेशर लगता है और in the presence of catalyst जो इथीन ही है, large number of ethene molecule से ही तो हमारा पॉलीइथीन, नाम से ही तो पता चल रहा है पॉलीइथीन, ठीक है, उसी से बनता है। The large molecule thus obtained are called polymers. और जो लार्ज मॉलिक्यूल बनता है, जो ऑब्टेन होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? पॉलीमर्स, ठीक है। This reaction is known as polymerization. The simple compound from which polymers are made are called monomer. एक सिंपल सबसे छोटा जो होता है कंपाउंड, उसी को जिससे हमारा पॉलीमर फॉर्म होता है, उसी छोटे कंपाउंड मतलब उसको कंपाउंड को बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं? मोनोमर बोलते हैं। Other alkenes also undergo polymerization, ठीक है। नाउ आपका एल्कीन है, हाई टेम्परेचर प्रेशर पे आपका क्या बन गया, यहाँ पे देखो एन टाइप्स इथीन है आपका। हाई टेम्परेचर प्रेशर का होगा आपका क्या बनेगा, सी एच टू, यहाँ पे डबल बॉन्ड जो होगा सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, आपका ये बन जाएगा, पॉलीथीन बन जाएगा। ऐसे ही आपका यहाँ पे भी ये डबल बॉन्ड ब्रेक होकर सी एच टू ये बन जाएगा, ठीक है, आपका पॉलीप्रोपीन बन जाएगा। आपका अब देखो पॉलीथीन का फॉर्मूला ये होता है। Now polymers are used for the manufacture of plastic bags, squeeze bottles, refrigerator dishes, बहुत सारा काम होता है, toys, pipes, radio and TV cabinets etcetera, ठीक है। Polypropene is used the manufacture of milk crates, plastic buckets and other molded articles. Polypropene के बारे में किसके लिए होता है? मिल्क क्राट्स के लिए, प्लास्टिक बकेट्स के लिए, अदर मोल्डेड आर्टिकल्स। तो this materials have now become common. Excessive use of polythene and polypropylene is a matter of great concern for all of us. क्यों होता है? क्योंकि ये बायो, नॉन बायोडिग्रेडेबल है। एक बार बन गया तो अपने आप, मतलब बहुत ही करोड़ों अरबों साल में भी वो खरा, मतलब वो अपने आप डिग्रेड नहीं होगा, ठीक है, बहुत ही बेकार है। तो इस तरह से हमारा एल्कीन का चैप्टर खत्म होता है। अब हम लोग रिवाइज कर लेते हैं हमने आज का आज क्या क्या पढ़ा, ठीक है। हम लोग ये देखते हैं यहाँ पे एल्कीन चालू किया था, प्रिपरेशन पढ़ा था पहले एल्कीन, अल्काइन से देखा था, अल्काइन में कैसे पैलेडियम कार्बन मतलब हाइड्रोजन ऐड करके पैलेडियम कार्बन बनेगा तो सिस एल्कीन बनेगा, और हाइड्रोजन डालेंगे लिक्विड और सोडियम और लिक्विड अमोनियम से हमारा ट्रांस एल्कीन बनता है। अल्काइल हैलाइड में सिंपल सा है कि हमारा एक जो एक्स है अल्फा कार्बन से एक्स निकलेगा और बीटा कार्बन से हाइड्रोजन निकालेंगे in the presence of alcoholic KOH, alcoholic, alcoholic KOH डालेंगे तो हमारा एल्कीन बनेगा। विसिनल डाइहैलाइड का सिंपल सा जेड एन डाल देंगे, जिंक मेटल डाल देंगे तो हमारा Z N B R two निकलेगा, हमारा एल्कीन बन जाएगा। फ्रॉम अल्कोहल्स, अल्कोहल से सिंपल सा है कि अल्कोहल से जो अल्फा कार्बन से वही सिंपल सा ओ एच निकलेगा और बीटा वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकलेगा in the presence of concentrated H two S O four. Concentrated H two S O four एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, वाटर निकालने का काम आता है, तो हमारा उस तरह से एल्कीन बन जाएगा। नाउ केमिकल प्रॉपर्टीज में देखते हैं, पहले एडिशन हम लोग सिंपल से देखते हैं कि जो एल्कीन होता है, मतलब जो एल्कीन होता है वो बहुत लूजली पाई इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, तो हमेशा वो ब्रेक होके मतलब इलेक्ट्रोफाइल को अच्छा खासा ऐड हो सकता है। तो इस तरह से ये एडिशन रिएक्शन दिखाता है। तो सबसे पहले हाइड्रोजन डाई हाइड्रोजन देखते हैं, तो उसमें निकल पैलेडियम प्लेटिनम के प्रेजेंस में हमारा जब एल्कीन में हाइड्रोजन डालेंगे तो हमारा एल्केन फॉर्म होगा। हेलोजन में भी सेम वही फंडा है, ठीक है, तो हमारा ये सब हो गया। Addition of halo hydrogen halides H C L H B R कैसे ऐड होता है, सिंपल से उसका भी वही सेम ऑर्डर है, ठीक है। तो ऑर्डर बताए तो एच आई का सबसे ज़्यादा होता है, फिर एच बी आर का, फिर एच सी एल का। नाउ अब देखो सिमेट्रिकल एल्कीन है तो ठीक है, तो हम कहीं भी बी आर को एच को ऐड कर सकते हैं, बट प्रॉब्लम वहाँ पे आता है जब हमारा अनसिमेट्रिकल एल्कीन है। अनसिमेट्रिकल एल्कीन में हम लोग को एक फॉर्मूला मिलता है, मतलब एक साइंटिस्ट ने काम किया था 1869 में, तो उन्होंने दिया था हमें, उस, उनका नाम था मार्कोनी का रूल। तो उन्होंने बताया कि जो नेगेटिव पार्ट है, जो एच, एच बी आर, जैसे आपने एच बी आर लिया तो H plus B R minus, जो बी आर माइनस वो कहाँ पे ऐड होगा एल्कीन पे, जो लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन रखता होगा, ठीक है। वही double bond C double bond C के जो लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन रखेगा उसी पे ऐड होगा, ठीक है। सिंपल से आपको जी ओ सी कौन सा पता तो आप देख सकते हो, वहाँ पे प्लस लगा दो तो आपको वो भी मिल सकता है। अब यहाँ पे हो गया, कहीं कहीं आप जब इसको करते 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 गए तो आपको यहाँ पे एक इफेक्ट पड़ता है कि जब आप परऑक्साइड और एच बी आर को परऑक्साइड मतलब एच बी आर को ऐड करते हो in the presence of peroxide, तो आपको वो मार्कोनी का रूल को नहीं कर, रूल फॉलो कर रहा है, तो वहाँ पर आपको क्या नया रूल आएगा, एंटी मार्कोनिक रूल, उसको बोलते हैं परऑक्साइड इफेक्ट या खरास इफेक्ट, ठीक है। उस तरह से आप यहाँ पे उसको अप्लाई करोगे ना। उसका मैकेनिज्म ये था। और एडिशनल सल्फ्यूरिक एसिड सिंपल सा एसिड है तो एच प्लस लिबरेट करेगा, एच एस लिबरेट करके वहाँ पे एल्कीन में ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये भी जो एडिशन होता है ये मार्कोनी का रूल के तहत होता है, ठीक है। नाउ एडिशन ऑफ वाटर में सिंपल सा वाटर है तो एसिड वाटर हमेशा एल्कीन और वाटर कभी नहीं होगा, वाटर में हमेशा थोड़ा सा भी एच प्लस एसिडिक मीडियम डाला तो हमारा एल्कीन से रिएक्ट करना चालू कर देगा, ठीक है। वही एच टू ओ को ब्रेक करो, H plus B R B O H minus, simple से मार्कोनी का रूल लगा के उसको ऐड कर सकते हो। ऑक्सीडेशन है, डाइल्यूट के एम एन ओ फोर ये हमारा आपको पता है बेयर, बेयर्स रिएजेंट बोलते हैं इसको, सिंपल सा ये डाइओल फॉर्म करता है, मतलब एल्कीन में ओ एच ओ एच ऐड हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप को एम एन ओ फोर में एसिडिक मीडियम भी डाल देते हो तो अब क्या होगा, वो जो एल्कीन है वो कीटोन में भी कन्वर्ट हो जाता है, मतलब डिपेंड करता है एल्कीन हमारा क्या है, ठीक है। कीटोन में भी ऑक्सीडाइज हो सकता है और इतना ज़्यादा और इतना इसके पास कैपेसिटी कि कीटोन, अ, एल्कीन जो हमारा एसिड भी एसिड तक पहुँच जाता है, ठीक है। वो डिपेंड करता है हमारा एल्कीन कैसा है। ना ओजोनोलाइसिस देखा कि ओजोनोलाइसिस में क्या है, सिंपल सा एल्कीन है, ओ थ्री मॉलिक्यूल ऐड करें तो हमारा ओजोनाइड बनेगा, ओजोनाइड बनने के उसको क्लीवेज करने के लिए हम लोग जिंक प्लस वाटर ऐड करते हैं तो हमारा वहाँ पे ये कंपाउंड बनता है, ठीक है। और पॉलीमराइजेशन आपने देखा कि जो इथिन मॉलिक्यूल है उसको large number of ethene molecule polymerize, polymerize करते हैं और पॉलीथीन ये सब फॉर्म करते हैं, ठीक है। ये सब हमने देखा और इस तरह से हमारा एल्कीन पार्ट खत्म होता है। तो फ्रेंड्स आप लोग के लिए एक बहुत ही अच्छा जोक है, समझना ये केमिस्ट्री का ये, ठीक है। क्या होता है, two man walk into a bar, one man order H two O, the other says I will have H two O two, the second man die. मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे कि दो आदमी थे कहीं होटल वोटल में बैठे थे, ठीक है। तो एक बोलता है कि भाई वेटर बुलाता बोलता है कि मुझे वाटर दो, one man orders H two O, H two O बोला, ठीक है। दूसरा आदमी बोला I will have H two O two. तो आप समझ गए हो, अगर केमिस्ट्री आपको समझ में आता होगा तो आप समझ गए हो कि इसका क्या मतलब, दूसरा आदमी क्यों मर गया आपको समझ में आ गया, क्योंकि उसने बोला H two O two, H two O two का मतलब होता है यहाँ पे एच टू ओ टू, जो कि हाइड्रोजन परऑक्साइड तो बहुत ही टॉक्सिक होता है, पी लो तो मर जाएंगे इंसान, इसलिए उसने वेटर ने उसको क्या वाटर नहीं लाया, उसको H two O two wait ला के दे दिया, तो सेकंड मैन इसलिए मर गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका आज का चैप्टर। तो आप लोग को अच्छा लग रहा है चैनल, मतलब वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.